दोस्तो नमस्कार मैं जगन्नाद बहुत हूं देश रोजाना यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है दोस्तो जो आज हमारा बाचीत का मुद्दा है वो है भारत में पत्रिकार्टा का आप क्या माहौल है दोस्तो कई लोगों का मानना है ना के बल देश में बलकि विदेश में भी कि भारत का मुख्यधारा का मेडिया अपनी सही भूमिका नहीं निभा रहा है यह आरोप कई लोग देश के अंदर और देश के बाहर लगाये जा रहे हैं विदेशी मीडिया के भी कुछ ऐसे ही आरोप है दोस्तो जो आरोप लग रहे हैं मुख्य आरोप यह है कि जो मीडिया लोग तंतर का चौथा इस्तंब होता है और वो मीडिया जो एक दसक पहले तक लगभग विपक्ष की भूमिका लोग तंतर में उठाता रहा है और वो वो खवरें दिखाता रहा है जो सरकार चिपाती थी या जिसको सरकार चिपाना चाहती थी चूंकि एक दसक पहले के मीडिया को देश की जंता की आवाज माना जाता था वो देश की समश्याओं को उठाता था और जहां भी सत्ता धारी दल डगमगाता था इधर उदर होता था और मीडिया की अपनी भूमिकासे हडता था तो देश का मीडिया उनको लाह पे लाने के लिए उनकी गलतीयों को बताने के लिए कि आप गलत राष्टे पर जा रहे हैं तुरंट उनको सुधारने के लिए सत्ता पक्च को अगवा करता था लेकिन दोस्तों जैसा कि मैंने कहा शुरू में कि वर्तमान में ऐसी इस्तिती लगभग नहीं रही है इसलिए भारत की मुख्यधारा के टीवी चैनलों और शमाचार पत्रों पर चारों तरफ से उंगलिया उठ रही है कि भारत का मीडिया अपनी निश्पक्ष भूमिका नहीं निभा रहा है पूब देपर बादचीत करने के लिए आज हमारे बीच में हैं हमारे महमान जोती संग जी जो सहत्यकार पत्रकार रंग कर्मी और जर्मन भासा के विद्वान हैं और आज भी वो देश में अनेक विद्यार्थियों को लोगों को जर्मन भासा पढ़ाते हैं तो जोती संग जी जो मैंने सवाल आपके सामने रखे उन पर आपके विचार क्या है आप क्या सोचते हैं एक पत्रकार होने के नाते एक साहित्यकार होने के नाते भी चूंकि साहित्ते समाज का दर्पा होता है और चूंकि आप बुद्धी जीवी हैं, रंग करवी भी है और पूरे मतलब देश विदेश में आप भ्रमन करते रहते हैं बंजारे की तरह आपकी जीवन हमेंसा सारी दुनिया में घूमते घूमते गुजरा है भारत के बारे में विदेशी मीडिया या विदेशी लोग क्या सोचते हैं इन सारे मुद्धों पर हम चाहेंगे कि देश रोजाने के दर्शकों को आप अपने विचारों से अवगत कराएं धन्यवाद गुतम जी देश रोजाना जोसे स्वस्थान जो आज मुद्धों की बात करना चाहते हैं सच तो यह है कि मीडिया का असली काम तो यही है लेकिन हैरानगी होती है कि बहुत से लोग शायद इसे अपना नह करता भी समझते हैं नहीं काम समझते हैं एक अजीब सी बात है हम जब बात कर रहे हैं पत्रकारों की पत्रकार इतला की मैं माफी मांग के कहना चाहूँगा जिन लोगों का जिक्र जिनको ध्यान में रखके आपने सवाल किया है उन में शायद पत्रकार नाम की कोई चीज नहीं है वो पत्रकारों की एक replacement है. पत्रकारों के काम करने के लिए कुछ वाचाल लोगों को, कुछ अच्छे एक्टरों को, कुछ लोग जिनके पास शब्द भी है और शब्द कहने के कला भी है, उन लोगों को लाया गया है एक विशेश purpose के साथ. उन खास मकसद के लिए. और पत्रक पत्रकार तो वो होता है जो जाता है, पढ़ता है, देखता है, अलग अलग दिश्चे कोड़ों से देखता है. आज का पत्रकार एक commentary पढ़ता है. उसको सुबह बताया जाता है. बभी आज का विशेश यह है. कौन बताता है? जिन लोगों को इस देश की सत्ता चाहिए, ज इस देश को सिर्फ और सिर्फ अपने सरीके से चलना है। लोगzent सांसों होसकते हैं, राजी म्याहितियम पीरों होसकते हैं, यह नगों को सपोर्ट करने लिए कुछ और लो की होसकते हैं, जिन जिन की ढूटि लगा ही गएए। भैया आप यह किजिए, मैं बिल्कुल साफ कहन चाहता हूँ, शयद कड़ी बात हैं, लेकिन मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता हूँ, कि आज जिन लोगों के नाम के आगे पत्रकार लगाया जाता है, जो आज टीवी हैंकर्स हैं, रोज सुबह से लेकर रात तक जिनकी शकल, या मुदी जी या वो, दो ही शकले हैं, जिनको हम दिन बर देखते हैं, इन लोगों को पत्रकार कहना तो, पत्रकारता की जियाती है, बेज़ती है, यह कारे करता हैं, और इनको कहा गया है, आप यह काम करो, और इनको एक पट्टी दी, यह चाहे इनके माथे पे लगा दो, च किसके कारे करता है? मैं इस बात को खुले तरीके से बिने डर के कह सकता हूँ कि देखिए, देश को तो राजनीतिक दल चलाते हैं, विचार धरा चलाती है. चाहिए तो ये के देश की सत्ता पर बैठने वो लोग होने चाहिए, जो देश की समस्याओं को जानते हूँ. और देश की जनता को से बबारने के लिए काम करें. ये काम इतना आसान नहीं है, सब आदमी नहीं कर सकते हैं. मेरा ख्याल है, मैं तो इसमें कोई बुरा नहीं लगता मुझे, कि सतर सालों में जबसे मुलक अजाद हुआ है, हमारी पहली सरकार, दूसरी सरकार, तीसरी सरकार, चोतरी सरकार, शयद कोई भी से पूरी तना से नहीं कर पाया. ये ठीक है, कि जो शुरू की, जो हरलाल के वक्त की या उसके बाद की जो सरकारें कांगर्स पार्टी ने किया, उनकी नियत में कम फरक नदर आता था, कहीं न कहीं ऐसे लगता था, करना चाहते हैं, और वो कर पाये ये नहीं कर पाये, गल्तियां भी की, बहुत बड़ी बाता है, मेरी भाषा नहीं किसी आदमी से पूचिए, इस देश का मजदूर तंग है, इस देश का किशान तंग है, इस देश के मिद्यार्थी तंग है, इस देश की महलाएं तंग है, इस देश का कारखानेदार, मध्यम बड़ी दुकानदार है, बिस्नसमेन है, वो तंग तो यह बताईे न के स्वाल मेरा नहीं है, मैं महसूश करता हूं, दिन अधनले कलास। लोगों गरता हूं। उच्वरगे लोगों को भी जानता हूं। एक भी बीज नहीं है जोभडा हो कि कैसे के myślaushman के यहार जियार मैं भी हूं। मसालत में जरूरी है या बिलकुल वाज़ा है कि जो सरकार है प्रजातंत्र है प्रशासन है उनकी दिशा और नियत दोनों ही सवालिया निशान के पीछे है इसलिए जो हम टीवी पे देखते हैं मतलब मैं तो दावे से कह रहा है मैंने पिछले छे मेने से टीवी नहीं देखा आपने टीवी क्यों नहीं देखा और क्यों बंद कर दिया इसलिए के मुझे कुछ ऐसे लोगों को नहीं सुनना है जिन muで क tact करने लिए میरे बीचारों को बदलने के लिए ड्डूती पर लगाया गया है उनके अपने क्यों वियूज नहीं हैं, उनको काम पर लगाया गया, कुछ अर्थ शास्री ओने, कुछ राजी दिग्यों नहीं, कुछ प्रोफेसर भी हैं, बुद्धी जी भी हैं, जिन लोगों के इस काम पर लगाया है, लोगों को गुम्रहा करो, मती बरेश्ट करो इनकी, इनके दिमागों में ये डालो, इनके दिमागों से कृष्ण को निकालो, राम डालो, इनके दिमागों से धर्म निकालो, अधर्म डालो, लेकिन ले दे के उसका नाम को छोड़ होता है, बड़ा अच्छा सा नाम होता है, हम आपकी प्रगती के लिए, उन्नती के लिए, अगर भुखा जस देश में सोता है, तो उस देश की नीती का है, उसका भविश्य का है, उसका प्लैनिंग का है, मैं माफी मांग का कह रहा हूँ, मैं किसी एक व्यक्ति को इसके लिए गल्ब ठहराने के लिए त्यार नहीं हूँ, लेकिन majority of the people, जो आज जिन के हाथों में सत्ता की बागडोर है, वो गलत हैं, बहुत ज़्यार गलत हैं, वरना देश की इतनी नाजों को इतनी भ्यंकर परिस्तिती कभी मिना होती है, लेकिन जिन TV चैनलों या मुख्यधारा के मीडिया की बात हम कर रहे हैं, वो तो बड़े सब्जबाग दिखाता है, कि राम राज्या आ गया है, और सब कुछ बढ़िया ही बढ़िया है, देश प्रिगत्ति कर रहा है, देश की अर्थ विवस्ता, मतलब इतने बुलंडियों पर जा रह कर समाधान कर दिया है, और जो बची हैं हमतेजी से उन्हें मलक करने जा रहे हैं, और आप इसके उलड़ बोले हैं, कि देश की हरवर्ग दुखी है, लेकिन देश का मुक्यधारा का मीडिया तो, गौदम जी देखिए, मेरे कहने से नहीं फरक पड़ता है, कि मैंने दुख के लाती है, जिसको किलो चाहिए, वादा चाहिए, या तीन आइटम खरीटने के बाद छोड़ती है, चलो इसके बिना गुजारा हो जाएगा, इसको छोड़ दिया जा सकता है, अगर यह सच नहीं है, मैं कहता हूँ, आप सो आदमियों में चले जाएगे, सबजी मंडी में चले जाएगे, बादार में चले जाएगे, कही चले जाएगे, लोगों के बजट खराब हो गए हैं, लोगोंने, चीजे खान नहीं बंद कर दिया, कुछ लोग मुझे, ऐसा हो जाए, हमारे साइंस दानों, ने वारेIGN टी वी जेनलों बताना चुरू कर दिया, टमाटर चि मेंगाई बढ़ी है लेकिन इंकम नहीं बढ़ी है लोगों नहीं इंकम भी बढ़ी है लेकिन इंकम बढ़ती है पांच परसंट लोगों की मेंगाई बढ़ती है पचानमे परसंट लोगों के लिए टीवी चैनलों में उन पांच परसंट को दिखाया जाता है जिनकी इंकम ब देश की जनता के पिर्थी वफादार होना चाहिए, उसकी आवाज बनना चाहिए, वो मीडिया सरकार का माउट पीज बन कर रहे हैं, या क्या आप ऐसा मानते हैं? मैंने आप भूल गए है, मैंने अपने वेक्तिव की शिरुवात में का है, ये मीडिया वहिंड राष्ट है, और ये जो लोग मीडिया के नाम पे जिनको बिठाया गया है, ये मीडिया के लोग नहीं हैं, ये केवल रोबर्ट हैं जिनमें चावी भर दी जाती है, और चावी बड़े कमाते हो ऐसे हाथ करते हैं बच्छा हसता है सामने देखिए मेरे सामने आद्मी ना चुला है लेकिन उचावी खत्म हो जाएगी फिर बर्दी जाएगी लेकिन ये मीडिया सिर्फ इसलही हो सकता है देखिए आपके बस जबान है ये तो लगता है जब आप बोलते है आपका दिमाग है और आँखे हैं यह लगता कि जब आप कहते हैं गंगा के किनारे लाशों का जिक्र होता है जब करोना के दौरान बही यह कुछ बड़ी बात नहीं हो सकता है लाशे हैं तो लाशे कही ने कही बहाँ जाए लेकिन देश का मीडिया उसको दिखाने से इंकार क के दौरान में इसका यह मतलम निया है कि मैं सरकार को क्रेटराइज कर रहा हूं हो सकता है को और सरकार होती इसको भी यह होता लेकिन क्या इच्छा शक्ति थी अगर ऑक्सीजन नहीं मिली तो मानना चाहिए ना ऑक्सीजन नहीं थी विघ्ट है लोग मरगे लाइनों में पेड लगे उनको आठ हजार पेड बता जिया कि देश हरा होगी। जहां कुछ विदेशी मीडिया कोरोना से पचास लाक लोगों की भारत में मरने का दावा कर रहा था, वहीं भारत में ये संख्या कुछ हजारों में बताई जा रही थी। आप इस बात से सहमत है। मैं सोचता हूँ जो विदेश ने बताया जो नंबर बताया ये भी शायद कुछ कम था, क्योंकि हमने अपनी आँखों से शम्शान भूमियों में बारी हाते नहीं देखी लोगों, लोगों को लगड़िया नहीं मिलती थी शम्शान भूमी में, ऐसा कौन सा जल्म हो गया था, बरिसों से लोग मरते चले आ रहे हैं, ऐसा कभी हुआ है कि आप शम्शान भूमी में जाएं, आपके पसादर नहीं है, वहां कोई आदमी नहीं है, सोबाती है, अब ये बताईए, कि जो पिछले दसक में मीडिया की भूम का रही है, तो असली मीडिया कहां से लें, या इस इसका कोई जो सरकार क्या माउट पीस मीडिया बन चुका है, कोई अल्टरनेट आपको नजर आता है, जो विपक्स की भूमिका को नहीं दिखाता, जो सवाल सत्ता पक्स से पूछने चाहिए, वो विपक्स ही नेताओं से पूछता है, और जिसे अपने कारियों का बखान कर चाहिए, कि दस साल की हमारी यह उपलब्दता है, जो हमने देश को दिया है, उसकी जगे वो नहरु खानदान के किस से सुनाए जाते हैं, कि सतर साल में नहरु खानदान ने गांदी परिवार ने यह किया, आरे भई, जरूरत तो इस बात किये, कि मीडिया यह दिखाए, कि वर्तमान में दस सालों में देश की जनता की जो समस्याएं थी, क्या उनका हल हुआ या नहीं हुआ, वो महंगाई का समाधान निकला या नहीं निकला, विद्धार्तियों के रोजगार का या छात्रों के रोजगार की जो समस्या है, वो 45 पर्षेंट या जितने भी है, यह कोम जिम्मेदार है और यह चीज मीडिया क्यों नहीं दिखा रहा है। गौतम जी आपके सवाल में थोड़े से दो पक्ष टकरा रहे हैं। आपके कहा कि जो हमारा मीडिया है उच जनता की समस्यां क्यों नहीं बताता। और क्या करें जो बताना शुरू करते हैं ह rằngी सवालं करें। दखे, यह सब चीजेछ प्रजात अंतर अंतर में संभु होती हैं जहां लोगों के पास अधिकारियों के पास। रुको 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 और जन प्रतिनिद्विक के पास। यदि कहने की करने की स्वधान्तरता है और उनको जो अधिकार हमारे विदान ने दिल दिये हैं अगर उनका इस्तिमाल कर सकते हैं तो तो है प्रजात अंतर। यदि मंत्री भी और अधिकारी भी मौत्पीस हैं, उनको वही करना है जिन्हों कहा जाए, आदेश के बाहर जाने की एक एक इंच इजासत नहीं है, लिखा लिखाया एक मजबून है, जिसके लिख में सबने चलना है, तो प्रजात अंत्र का मतलब थोड़ा है कि प्रजात अं बैट के, जिसे कानून अगर अलाव करता है किसी ऐसी जगा पर यहां बैट सकता है, और वहां भी ना बैटने दिया जाए, जहां मजदूर को आठ घंटे का काम ना मिले, जिनको काम मिले, उनको पूरी पैसे ना मिले, और जितने पैसे मिले, उससे एक वक्त का खाना ना मि है उस देश में ही दुनिया के सबस्वे अमीर आद्मी पैदा हुए रहे हैं। उसी काल में सबसरे ज्यादा अरब पती भी थी उसी देश पें पैदा हुए है। उसी देश में करोड़ पत्थी को रूप है, कि वे को यह नमपिदान नगने का को अगर आप 80 करोड आदमी को बोजन दे रहे हैं, तो अगर आप 80 करोड आदमी को बोजन दे रहे हैं, तो अगर आप 80 करोड आदमी को बोजन दे रहे हैं, तो खाना कहा है, वो क्यों नहीं कमा सकते हैं, उनके बस काम कहा हैं, काम करते हैं, तो पैसे हों, क्यों आपका राजन को तोहना पड़ता है कि कब कोई आए मुझे बोजन दे जाए वो बोल नहीं सकता प्रभू वो तो जब रात को रोटी पकाता है तो वो अपने नेता का नाम लेता है जायराम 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 उसको वो जो आँ धे गया धंदा थैले पे भी फोटो देखता उसकी, देने वाला भी पता जाता है किस ने भेजा या है, उसके ये भी कहाता है किसका नाम लेकर जैजा करते हो, वो खाना सोचता है, उसी घर से आ रहा है तो मेरत भी लेता है. चलिए, हम इस बाटचीत में अब अंतिम दौर की तरह बढ़ते हैं और मैं ये कहना चाहूंगा कि एक स्वतंत्र मीडिया के बिना किसी लोगतंत्र की कलपना नहीं की जा सकती तो आपकी नजरों में जो देश में जो मीडिया वाला ये संकट दिख रहा है और दिख नहीं रहा एक सच्चा ही है तो इस क्य आपकी नजरों में क्या समाधान है क्या होना चाहिए देखिए समाधान तो हो गया है एक हिस्से से समाधान हो गया है पिछले चुनाओं में जनता ने अपनी वोट के अधिकार का इस्तमाल करके वो बदलाव ला दिया है जो जनता ने लोगों ने दुनिया के किसी आदमी कल तक जो सरकार दहार के एक अकेला की बात करती थी, आज उन्हें भाई चारा, मित्र चारा मिलकर चलने की बात, जब तक जिन्दा हैं मिलकर चलेंगे और हम सबकी बर्जी की बेना नहीं चल सकते, ये बाते अब सुनने को मिल रही हैं, नमबर एक, नमबर दो विपक्ष, जो कल तक अर्थीन तब्रित प्राय था, आज उसके पास भी एक आवाज है, ताकत है, ये जन्ता ने की है, रहुल गांदी नहीं कर पाए, किसी विपक्ष के नेता में दम नहीं था कुबलता, लोग जागे और लोगों ने करके दिखाया, नमबर एक, नमबर दो, अब आने व अब विदान सभा के अलेक्षन आ रहे हैं, आप देखेंगे, बहुत खूबसूरत, बड़े दमदार बदलाव होंगे, बैमानी, जूट, मैनुपलेशन, ये हर योग में हो दी रही है, सतर साल से हो रही है बाईजान, लेकिन ये सतर साल हर बार चलती रही है, ऐसा नहीं, इंदरा गांधी के वकित नहीं, तो इंदरा गांधी को खाड़ के फैक दिया गया, वो इंदरा गांधी जिसकी लफ्स, जिसकी आवाज, देश की आफरी आवाज थी, वो अपना एलेक्षन भी हार गई, और अच्छा लगेगा, ये बात इस बार हो जाती, प्रतान मंतरी हार जाते हैं, मैं बता रहा हूँ, लेकिन चलिए, परमात्मा ने जिसके लिए नदर सीधी रखी है, तो कुछ सोच के रखी होगी, नहीं, हम जो समापन पर, पर कि जो बात कर रहे थे, मीडिया पर, मैं ये कहना चाहता हूँ, कि मीडिया मुरा नहीं है, असली मीडिया जि चिरिए ये है कि उन पर, क्योंकि मीडिया हाॉसिस जो हैं, जिनके थूरु पत्रकार काम करते हैं, उस सारे के सारे खरीद लिये, हिंदुस्तान में इसमें छुपा कोई नहीं है, जितने भी मीडिया हाॉसिस हैं, वो सत्ता और सत्ता के लोगों ने खरीद लिये, ये हर 500 वो मीडिया रोबर्ट हों, जिनको हम रोज देखते हैं, उनके मुकाबले में जो 50 सच-बच मीडिया वाले लोग थे, चाहे वो यूट्यूब से आये, चाहे वो किसी वे रास्ते से आये, लेकिन उन्होंने इस एक टन के मीडिया तंत्र को 100 ग्राम मीडिया ने हेवी हुए, भारी हुए, आपका मतलब सोचल मीडिया से यूट्यूब चैनल हो से, मेरा मतलब रवीश कुमार से भी है, मेरा मतलब ऐसे सेक्ड़ों लोगों से है, जिस ने इस वक्त में पत्रकारों से, जिन्हों ने इस दमाने में अपने जान की उपके ओपर खत्रा उठ पत्रकार के दर्म निवाया, और ये लोग चाये कल तक जिन्दा न रहें, मार दिये जाएं, या क्या हो जाएगा, इनके सारा सारा भविश्य काला कर दिया जाए, लेकिन यह खत्म नहीं हो सकते, एक मरेंगे, 26 और पैदा होंगे, मैं आपको बता रहा हूं, जो आपने खिम में डाल कर और पत्रकारता धर्म निवाने का और देश की देश और देश की जनता के प्रती और लोगतंत के प्रती अपना धर्म निवाने के लिए वो बहुत सारे परिसानिया जहल कर अपना पत्रकारता का धर्म निवा रहे हैं, कास के मुख्यधारा का मीडिया भी अ अपना पत्रिकारता का धर्म निभा पाता तो जो चोतरफा पिछले दसक में जो मीडिया की बदनामी हुई है और उस पर कई तरीके के आरोप लगे हैं उसकी निस्पक्षता पर उंगलियां उठी हैं और जो सब जानते हैं कि जो जो भी आरोप लगे हैं तो शायद ये हालात ना होतें मैं ये एक बात पीज में कहना चाहूँगा कि हम मीडिया के उस इससे को जिन के नाम सब जानते हैं खालीर रिवीश कमर कौमार तो एक नाम है हमने एक माड़ल के लिए उसमें ऐसे सैक्र्डो नाम हैं जिन लोगों ने काम किया और कामयाबी से किया और सप्ता को ह लाक दिखा दिया, मैं इतना कहना चाहता हूँ, ये वो ताकत है, ये जब भी उठेगी, ये इनकलाब लाएगी, दूसरी बात जो मैं आपको कहना चाहता हूँ, अब फरिजाबाद में हमारे एक पत्रकार हैं इश्टिश कुमार जी, मजदूर मुर्चा निकालते हैं, छोड के साथ एक जो जरूरी बात आज कहने साथ जरूरी वो है, कि सहित्यकार बुद्दी जीवी जो है, ये बड़े अफसोस की बात बता रहा हूँ आप, ये निराला का मुल्क है, महादेवी वर्मा का, जैशंकर प्रशाद का, राउल संस्कृतायन का, प्रेम्चन का, ये जित जब देश का, पत्रेकारता का महोल दबा दिया जाए, त्रस्त कर दिया जाए, उसको एक ऐसे गड़े में डाल दिया जाए, जहां से उनकी आवाज लोगों चीख तो रहे हैं, लोगों तक न पहुंच सके, उस वकट इस कलम को जिन्दा होना चाहिए, सहित्यकारों के कलम क इन्हें उठके बार आना चाहिए, एक काम करना चाहिए, मैं ये नहीं कहता हूँ कि सहित्यकारों का भी बीज़ खत्म हो गया, सहित्यकार भी अब भी हैं जिनके पास दम है, कर रहे हैं काम, लेकिन ये प्रपोर्शन्स जो हैं, ये प्रतिशत इतना कम हो गया है, तो मेरा सहित्यकार को भी एक जिम्मेदारी लेनी होगी, कि अपनी कलम को एक पर जिन्दा करें, उस महबत, जुल्फों, नीली आंकों, जील सी आंकों और तेरी पतली कमर को छोड़के, एक उन्कलाब, जिन्दाबाद, सर जुका सकते हैं, लेकिन सर जुका नहीं सकते हैं, उसका द रास्ते से भटक गया है, उस पर आज हमारे मेमान जोती संग जी ने जो पत्रकार, शाहित्यकार, रंग कर्मी और जर्मन भासा के विद्वान हैं, पढ़ाते हैं, उनके विचार आपने सुने, आपको ये कार्यकरम कैसा लगा, अपने मैसेज करके, आप हमें बता सकते हैं, देखते रहिए देश रोजाना, जै हिन, जै भारत, जै सविधान, नमस्कार, जोती जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद हमारे स्टूडियो में आए, और हमारे साथ इस मुद्दे पर बातचीत की धन्यवाद, आपको दिल से रोजाना, देश रोजाना को और आपको दिल से बबारकवाद.